आज हम गाजर कालवा बनाने जा रहे हैं यह मैंने एक किलो गाजर ली है और इसको मैंने मोटे-मोटे इसमें गीज दी है ऐस तरह से और अब इसमें पानी डालेंगे मैंने आधा ग्लास पानी लिया है और इसे हम स्लो मिडियम फ्लेम पे पकाएंगे इसे थोड़ा बीच बीच में हिलाते भी रहना है दो से तीन इलाइची डाल दे इसमें कूट के ताके अभी से गाजर के उपर उसका अच्छा सा फ्लेवर आ जाए यह हमने इलाइची डाल दी अब इसे धक के पकाएंगे यह अभी इलाइची की अच्छी जी खुझबू आने लगी है अब इसे हम थोड़ा साथ हिला देंगे इसमें हम अब मिल्क पाउडर डाल रहें 200 ग्राम मिल्क पाउडर डाला है मैंने यहां पे इसे अच्छे से तोड़ ले मिल्क पाउडर को और हिलाए मैंने इस फ्लेम को स्लो ही रखाया अभी फास्त नहीं किया है इसे पूरी अच्छी तरह से पाउडर को हिला ले प्वड़ा सा पानी देख रहा है हलवे में पर जैसे जैसे वह पाउडर मिक्स होगा और घलवा प पूरा सुख जाएगा हलवे में से यह काजू और किश्मिश्ली है मैंने और काजू को हातों से ही तोड़ दिया है छोटे-छोटे तुकड़ों में मैंने अब यह एक गी एक चमच गी में गरम होने के बाद इसमें मैं काजू और किश्मिश पकाने वाली हूँ इस दी में यह मैंने काजू और किश्मिश डाल दिये इसमें और स्लोफ फ्लेम के उपर लगातार चमच हिलाते हुए किश्मिश और काजू को हिला रही हूँ अब देखेंगे किश्मिश फुल जाएगी एक अलग परीक यह देखें किश्मिश फूल गई है हमारी अच्छे से आप देख सकते है अब इसे हम हमारे हलवे में मिला देंगे दोस्तों इसमें मैंने गी बिल्कुल नहीं डाला था पहले एक चमज गी का इस्तमाल किया है काजू और किश्मिश फूलाने के लिए पकाने के लिए ऐसे करने से इसमें किश्मिश और काजु का अच्छा फ्लेवर आता है हमारी इलाइची का भी बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा इसमें यह देखें बहुत ही बढ़िया दिखने लगा है थोड़ा सा मॉइस्ट है यह हमने बादाम से सजा लिया है इसे हमने बादाम से सजा लिया है